जय श्री कृष्णा दोस्तों B.S sharma family में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि अगर आप गर्भधारण से पहले या गर्भधारण के बाद हस्बैंड वाइफ अगर दोनों देखिए संतान के लिए प्लानिंग कर रहे हैं, अगर उन दिनों में या आप पुत्र प्राप्ति के लिए उपाय करें, उस समय पर अगर आपको सपने में ये चीज़ें दिखाई देती हैं तो आपको निश्चित ही पुत्र की प्राप्ति होती है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बताने जा रहे हैं कि अगर सपने में जो ब्रह्म मुहूर्त में सपने आते हैं तीन से पाँच बजे के बीच में, अगर आपको सपने में ये चीज़ें दिखाई देती हैं तो निश्चित ही आपको पुत्र की प्राप्ति होती है। दोस्तों, आज उसी की जानकारी दे रहे हैं। उसकी जानकारी देने से पहले जो पहली बार मेरी वीडियो को सुन रहे हैं, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बगल में बेल आइकन को दबा दें, जिससे मेरी आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। दोस्तों, बहुत बारी सपने आते हैं, हम समझ नहीं पाते कि वो हमें क्या संकेत दे रहे हैं। और कई बारी कहा जाता है, आपने सुना भी होगा कि जो सुबह के सपने होते हैं वो अधिकतर सच होते हैं। अगर आपको देखिए तीन बजे से पाँच बजे के बीच में सपने में अगर ये वस्तु दिखाई देती हैं तो निश्चित ही आपको पुत्र प्राप्ति के संकेत मिल रहे हैं। दोस्तों, सबसे पहले है अगर देखिए सपने में चाहे हस्बैंड है चाहे वाइफ है, किसी को भी अगर सपने में ये चीज़ें दिखाई देती हैं तो आपको पुत्र प्राप्ति के संकेत दे रहे हैं। दोस्तों, अगर आपको सपने में देखिए सब्जी में अगर लौकी या बैंगन दिखाई देता है, क्योंकि ये दोनों ही पुत्र का स्वरूप माना जाता है, तो आपको पुत्र की ही प्राप्ति होती है। ऐसे ही दोस्तों, अगर सपने में आप आम देख रहे हैं या अनार देख रहे हैं तो आपको पुत्र की प्राप्ति होती है। दोस्तों, अगर सपने में आपको दूध दिखाई देता है या दूध आपको कोई दे रहा है या दूध का बर्तन देख रहे हैं या गिलास में दूध रखा हुआ देख रहे हैं, तो ये भी पुत्र का ही प्राप्ति का संकेत होता है। दोस्तों, दूध का गिरना या दूध किसी को देना ये सही नहीं माना जाता, लेकिन अगर दूध आपको कोई दे रहा है या आप दूध का बर्तन देख रहे हैं तो आपको पुत्र प्राप्ति के ही संकेत मिल रहे हैं। दोस्तों, ऐसे ही अगर सपने में आपको आकाश दिखाई देता है, आसमान दिखाई देता है और या हाथी देखना, हाथी देखिए गणेश जी का स्वरूप माना जाता है, और जब आपको हाथी दिखाई देता है तो आप समझ जाइए कि आपको हष्ट पुष्ट पुत्र की ही प्राप्ति होगी। दोस्तों, ऐसे ही अगर आपको देखिए गाय का बछड़ा दिखाई देता है सपने में, या पानी दिखाई देता है, या अंडा देखना, ये वस्तु भी पुत्र के प्राप्ति के संकेत होते हैं। ऐसे ही देखिए अगर आपको नारियल दिखाई देता है, क्योंकि नारियल भी बेटे का स्वरूप माना जाता है, तो आपको पुत्र की ही प्राप्ति होती है। दोस्तों, ऐसे ही अगर सपने में आपको शिवलिंग दिखाई दे रहा है या भगवान कृष्ण के बाल स्वरूप की फोटो दिखाई दे रही है, लट्टू गोपाल दिख रहे हैं या आप उनको कुछ खिलाते हुए देख रहे हैं, तो निश्चित ही आपको पुत्र की प्राप्ति होती है।
दोस्तों, ऐसे ही अगर आपको देखिए प्रेगनेंसी के दौरान आपके पितर, आपके पूर्वज सपने में आ रहे हैं तो वो भी पुत्र प्राप्ति का संकेत होता है। कहते हैं जब पुत्र की प्राप्ति होती है तो पितर बहुत प्रसन्न होते हैं, वो आशीर्वाद देने आते हैं कि हमें हमारा वंश चलाने वाला आ गया, हमें पानी देने वाला आ गया। तो कई बारी हमारे पितृ भी हमें स्वप्न में दिखाई देते हैं। तो दोस्तों, ये जो संकेत है सपने में लौकी, बैंगन, आम, अनार, दूध का देखना, आकाश, हाथी, बछड़ा, पानी देखना, अंडा देखना, नारियल, शिवलिंग, भगवान कृष्ण के बाल स्वरूप की तस्वीर देखना या उनको देखना, तो ये संकेत होते हैं कि आपको पुत्र की प्राप्ति होगी। दोस्तों, अगर आप देखिए प्लानिंग भी कर रहे हैं, अगर उन दिनों में अगर आपको ये सपने में दिखाई देते हैं ये चीज़ें, तो आपको निश्चित ही पुत्र की प्राप्ति होती है। या फिर आप देखिए पुत्र प्राप्ति के लिए उपाय कर रहे हैं, उन दिनों में अगर आपको ये सपने दिखाई देते हैं तो निश्चित ही आपको पुत्र की प्राप्ति होती है। दोस्तों, अगर विशेष रूप से अगर ये सपने तीन से पाँच बजे के बीच ब्रह्म मुहूर्त में अगर आपको आते हैं तो निश्चित ही आपको पुत्र की प्राप्ति होती है। दोस्तों, अगर आपको हमारी जानकारी, हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक अवश्य करें। आप सभी को जय श्री कृष्णा।